एक और क्वेश्चन लेते हैं बच्चों। ये क्वेश्चन है, ये भी कहता है सरल कीजिए। ये क्वेश्चन है tan inverse of root over one plus x square minus one by x where x is not equal to zero, x zero नहीं होना चाहिए। चलिए बच्चों इसको सरल करते हैं हम लोग। ये हमारा INVERSE TRIGONOMETRIC FUNCTION जो दिया है वो टेन इनवर्स फंक्शन है, tan inverse of root over one plus x square minus one by x. तो हमारा कोशिश क्या रहे, ऐसा उचित प्रतिस्थापन करिए एक्स की जगह पर कि ये टेन के रूप में आए। तो चलिए बच्चों हम वन प्लस एक्स स्क्वायर को ध्यान पे रखते हुए हम उचित प्रतिस्थापन लेते हैं। तो क्या होना चाहिए ये हमको ध्यान रखना है। यहाँ पर हम पुट करते हैं माना x is equal to tan theta, therefore theta is equal to हो जाएगा टेन इनवर्स ऑफ एक्स। ठीक है बच्चों, लास्ट में जवाब देते समय इसका हम उपयोग करेंगे। अभी हम ये प्रतिस्थापन, ये उचित प्रतिस्थापन है, मैं यहाँ पर समझने के लिए लिख देता हूँ कि यहाँ पर उचित प्रतिस्थापन क्या करना होगा। तो सामान्यतः हम INVERSE TRIGONOMETRIC FUNCTION को सरल, सरलतम रूप में लाने के लिए हम उचित त्रिकोणमिति प्रतिस्थापन करते हैं। तो ये हो जाएगा, इसमें प्रतिस्थापित कीजिए तो इसका रूप tan inverse of root over one plus tan square theta minus one by tan theta. इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो ये हो जाएगा tan inverse of one plus tan square theta होता है sec square theta, sec square theta का root sec theta, then sec theta minus one और बाई टेन थीटा। अब इसको तब तक हम सरल करेंगे जब तक ये टेन थीटा यानी एक फलन के रूप में ना आ जाए, एक त्रिकोणमिति फलन के रूप में ना आ जाए, तो हम इसको और सरल करेंगे। तो देयर एम्प्लॉयज ये हो जाएगा tan inverse of sec theta को चेंज करिए, वन बाई कॉस थीटा लिख सकते हैं माइनस वन, और इसको हम लिख सकते हैं sine theta by cos theta.
तो ये हो जाएगा tan inverse of one minus cos theta by cos theta upon sine theta by cos theta. Then cos theta cancel out कर देंगे तो ये बच जाएगा बच्चों tan inverse of one minus cos theta by sine theta. अब हम पुनः इसका फार्मूला लगाएँगे वन माइनस कॉस थीटा और साइन थीटा। तो ये हो जाएगा हमारा one minus cos theta tan inverse of one minus cos theta two sine square theta by two, two sine square theta by two, और साइन थीटा को हम लिख सकते हैं two sine theta by two into cos theta by two. बच्चों ये फार्मूला याद रखना है, one minus cos two, two theta का फार्मूला और ये साइन टू थीटा का फार्मूला का अप्लाई करेंगे तो हम इस रूप में लिख सकेंगे। तो ये फार्मूला ध्यान रखना है। अब हम इसको फिर सरल करते हैं तो टू कैंसिल आउट हो गया, ये फिर है sine square theta by two के साथ एक sine theta by two cancel हो गया, ऊपर नीचे का ऊपर बच गया साइन थीटा बाई टू और by cos theta by two. Then ये आ गया हमारा tan inverse of sine by cos tan होता है टेन थीटा बाई टू। अब हम सेल्फ एडजस्टिंग प्रॉपर्टी लगाए इसमें, then आ गया theta by two, theta by two that is half theta, then half और थीटा यानी यहाँ से देखिए theta is equal tan inverse x. तो बच्चों यहाँ पर इस प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन का सरलतम रूप हाफ टेन इनवर्स एक्स। अब हम यहाँ पर देख सकते हैं, चाहे तो हम उत्तर की जांच कर सकते हैं बच्चों, x is not equal to zero, zero को छोड़कर, ठीक है। तो देखिए फंक्शन क्या है, tan inverse, tan inverse function है, तो इसका जवाब जो है टेन इनवर्स फंक्शन के रेंज के अंतर्गत आना चाहिए, ठीक है बच्चों। तो इसकी जांच के लिए हम यहाँ पर यह ध्यान रखना है बच्चों कि ये हम अपने लिए कि ये सही है या नहीं है, जो कंडीशन दिया है उसके लिए हम जांच भी कर लेते हैं, लेकिन परीक्षा में पूछा जाए कि इसको सरलतम रूप में लिखिए तो आप यहाँ ला करके छोड़ सकते हैं। तो हमको ये ध्यान रखना है बच्चों जब भी हम जो शर्त दिया है उसकी जांच करना होता है तो उस स्थिति में ये जो दिया गया फलन क्या है, टेन इनवर्स है, तो इसका जवाब इसके रेंज के अंतर्गत आना चाहिए। इसका जवाब क्या है बच्चों, ये इसका जवाब है। इसका मतलब इस ये जो है इसके रेंज के अंतर्गत आना चाहिए। तो टेन इनवर्स फलन का रेंज क्या है, इसका जो रेंज है open interval minus pi by two से पाई बाई टू है। ठीक है बच्चों, मतलब ये जो है इसके अंतर्गत आना चाहिए। देयरफॉर हम लिख सकते हैं minus pi by two is less than half tan inverse x is less than pi by two. तो पहले हम हाफ हटाते हैं, ये कैंसिल हो गया, तो ये हो गया minus pi is less than tan inverse x is less than pi. यहाँ पर हम टेन को हटाने के, ये टेन इनवर्स को हटाने के लिए टेन ले लेते हैं, तो tan of minus pi is less than tan of tan inverse x is less than tan of pi. इसकी वैल्यू रख दीजिए बच्चों, ये हो जाएगा टेन ऑफ माइनस पाई, यहाँ tan of minus theta minus tan theta, तो ये हो जाएगा minus tan pi is less than, ये स्वयं समंजक गुण अर्थात सेल्फ एडजस्टिंग प्रॉपर्टी लगा दीजिए, एक्स बचेगा और टेन पाई। तो ये है टेन पाई जीरो होता है, minus zero is less than x is zero, यानी माइनस जीरो तो होता नहीं है, यानी सिर्फ एक्स जो है क्या नहीं होना चाहिए, जीरो नहीं होना चाहिए, जीरो, ठीक है, एक्स जो है जीरो नहीं होना चाहिए, नॉट इक्वल टू। तो हम यहाँ पर कह सकते हैं, या हम कह सकते हैं यहाँ पर जो संभव नहीं है, ऐसा संभव है क्या जो संभव नहीं है, और इसलिए बच्चों x is not equal to zero कह सकते हैं। तो इस प्रकार से हम जो शर्त दिया गया है उसको, उसको भी हम देख सकते हैं, परख सकते हैं। लेकिन जब भी परीक्षा में पूछा जाए तो उस शर्त के साथ ही क्वेश्चन लिखा जाता है, तो आपको जांच करने की आवश्यकता नहीं है, आपको केवल सरलतम रूप में लिखना है। यहाँ तक आप ला करके छोड़ सकते हैं।